Hello Agents, आज हम देखेंगे कि New India Agent Portal से हम Floater Policy कैसे जनरेट कर सकते हैं तो उसके लिए हम पहले product में आएंगे, वहां हम select करेंगे Floater Policy The New India Floater Policy उसके बाद यहाँ आपको यह product information, premium table, claim process और FAQ दिखे रहे हैं यहाँ आपको click करने है buy online उसके बाद पहले यह आपको पुछेगा कि आपकी कोई new India में pass की policy है तो हम इस case में click करेंगे no basic information पर click करेंगे यहाँ आपको आपका service order select करना है हमारा case में लेते हैं 5 लाग remember की information डालनी होती है यहाँ मैं मेरी date of birth डाल रहा हूँ यहाँ आप spouse को add कर सकते है, child को add कर सकते है, parents को और बाती सारे option यहाँ आपको नीचे दीख रहा है मैं spouse को add कर रहा हूँ for example आपको child को add करना है, do child, team child यहाँ आप click कर सकते हो यहाँ आपको child की date of birth डाल के यह option select कर देना है मैं यहाँ child को add नहीं कर रहा हूँ तो उसके बात आपको I agree पर click करना है और save and calculate premium so अब यहाँ आपको दीखेगा आपका premium excluding GST आपको यह ध्यान रखना है कि अभी इसमें GST लगना बाकी है यह आपको court number देखा, आपका sum insured, total number और यहाँ नीचे जाके आप break up देख सकते हो basic, proposal का premium इतना, spouse का इतना, total premium इतना, इतना discount और यह gross premium इसके उपर अभी अथा परसं GST लगना बाकी है इसे close करते हैं अब यहाँ save and calculate पर क्लिक करेंगे, फिर क्लिक करेंगे continue अब यहाँ आपको यह थोड़ी basic चीज़ भूशेगा जैसे कि first name, middle name, last name हमारे case में जाते हैं, mister, mission, middle name, sir name, यहाँ gender select कर दीजिए, आपके date of birth select कर दीजिए यहाँ address लिख दीजिए, फिर आपके GST नमबर होता है, आप यहाँ normal select करके पर GST नमबर लिख सकते हो, यह आप किसी category में आते हो इसे साबसे हमारे case में कोई GST नमबर नहीं है, यहाँ हमारा state, यहाँ हमारा pink code यहाँ nationality, यहाँ mobile number, यहाँ आप अपना email id डाल सकते हो, mandatory नहीं है, आपको ध्यान रखना है कि जितने भी field के बाज़ों में यह से start किया है, वो mandatory fields है, बाकी के field आप blank छोड़ सकते हो, यहाँ click कर ये create, उसके बाद आपको click करना है member information, यहाँ आपके member के सारी information fill up करने बढ़ाईगी, जैसे कि first name है किशन, प्रोपोजर, उसका occupation, हमारे case में business, उसके बाद उसको कोई pre-existing reasons है, no, कोई critical illness, no, have you ever met with major accident, no, ऐसे सारी details आपको यहाँ fill up करनी है, हमारे case में इस अभी चीज़े no है, अब यहाँ spouse का option select करना है, spouse के detail अभरनी है, अब यहाँ nationality, female, pre-existing disease, no, illness, no, accident, no, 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 okay, अब यहाँ नॉमिन की details कुछ राया, नॉमिन की details, यहाँ relationship, relationship अब ले सकता हो, यह spouse ले सकते हो, यह father लेख सकते हो, फिर कोई आपका additional cover लेना होता, ब्यास कर सकते हो, उसके base पर premium calculate होगा, हमारे case में नॉल लेते हैं, फिर TPA की details, TPA की details आप change कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ change TPA कर रहा हूँ, अभी by default हमारा आ रहा है, heritage, अब यहाँ health insurance TPA of India Limited भी ले सकते हो, फिर क्लिक करते हैं declaration पर, उसके बाद क्लिक करेंगे save, अब आपका basic premium, total GST, and net premium आचुका है, अब आपको इतना premium paid करना, फिर से यहाँ आपके break up देख सकते हो, उसके बाद आपकी policy ready हो गई है, अब आपका approve and pay करना है, यहाँ approve and pay पे क्लिक करें, प्लिक करें confirm, यहाँ क्लिक करने के बाद आप ऐसे एक payment page पर आ जाओगे, यहाँ payment करने के इतने matters है, चेक से आप कर सकते हो, नेटबेग में किसे कर सकते हो, अब plan को online link पर इसकते हो, अगर आपने email ID नहीं लिखी है, बेजिक form के details में, email ID नहीं आएगी, नहीं आएगी है, हमारा जो mobile number basic details में लिखा है, वो आ चुका है, हमारा net premium इतना है, अगर इन case of check है, तो यहाँ check number हम डालेंगे, check के तारिक, bank का नाम, और bank के branch, हम यहाँ add करेंगे, उसके बाद हम यहाँ collect premium पर क्लिक करेंगे, तो हमारी policy generate हो जाएगी, thanks for watching.